2014 की वैकेंसी अभी तक आप लेकर जा रहे हैं, उसका तो अटेम्प्ट खत्म हो चुका
इसमें एक BSSC की बहाली प्रक्रियाएं हैं जिसमें सरकार की बेशर्मी इतनी बड़ी है कि आठ साल
है। छात्र करे तो क्या करे, आप इतना दबा चुके हैं छात्रों को कि अंत में उसको अपने हक के लिए आवाज़ उतारने के लिए आप छत रोड पर आना, मतलब एक प्रतिष्ठित पद पर हैं, आप बोल रहे हैं कि आप पकौड़ा तल, तलिए हैं, पीजी कर चुके हैं, तो इसके लिए तो आप पहले से बता देते कि आप पाँच, पाँचवीं क्लास तक पढ़ाई कर लीजिए।
देश और राज्य में बेरोजगारी बढ़ रही है और बढ़ गई है और हमेशा रही है। इस देश की इतनी बड़ी आबादी है कि वहाँ पर अभी क्या कुछ कहा नहीं जा सकता है। एक सौ चालीस करोड़ आबादी है, वहाँ पर बेरोजगारी होना लाजमी है। मगर अब कोरोना महामारी के बाद जिस प्रकार से बेरोजगारी बढ़ी है और जो परीक्षा एग्जामिनेशन प्रक्रिया का जो एक जो दौर चलता है, कह सकते हैं कि जो वोटिंग का व्यवस्था है, इलेक्शन कमीशन एक महीने में तमाम करोड़ों का रिजल्ट निकाल देती है, मगर ये जो हज़ारों का ही बहाली होता है, जैसे बिहार में BSSC आठ साल से हुआ, शिक्षक बहाली हुआ, RRB NTPC हुआ, फिर एसएससी हुआ, कर्मचारी चयन आयोग जो एसएससी निकलता है देश से। तो ये तमाम बहालियों को लेकर अभी हम बात करेंगे छात्र से, क्या कुछ कहेंगे तमाम बहालियों में देरी को लेकर?
ये सरकार जो आती है, आप देखेंगे कि पाँच साल में उसका जो चुनाव का जो प्रक्रिया है वो पाँच साल में कंप्लीट हो जा रहा है, लेकिन छात्रों की जो एक जो साल भर का जो ये अपना डाटा होती है उसको लगाने में वो आठ साल दस साल कहीं कहीं तो आप देखिएगा कि लड़के की उम्र ख़त्म हो चुकी है, लेकिन अभी तक उसका कोई जॉब के लिए कुछ है नहीं। अब मान चलिए कि अभी बिहार में देखिए कि बिहार एसएससी की आप देख रहे हैं, बिहार एसएससी आठ साल के बाद अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुआ है, लेकिन उसकी प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है लगभग, लेकिन अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुआ है। तो सरकार 2014 की वैकेंसी अभी तक आप लेकर जा रहे हैं, इस बीच अगर सात साल जिसका उम्र अगर तीन साल चार साल बचा होगा उसका तो अटैम्प्ट ख़त्म हो चुका है। सरकार तो इस पर देख नहीं रही है कि वो जिसका जो चार साल पाँच साल बर्बाद हुआ, सात साल बर्बाद हुआ है, उसको आगे अटैम्प्ट दिया जाए कि नहीं दिया जाए, इस पर तो एज तो नहीं बढ़ाया है। तो वो इस तरह के धीरे धीरे जो कतार जो बढ़ता चला जा रहा है, तो ये एक बेरोजगारी की सबसे बड़ी समस्या बनकर उभर रही है। दूसरी आप देखें कहीं झारखंड पीसीएस का देखिए, झारखंड पीसीएस भी कई साल के बाद लिया गया है, सात साल आठ साल के बाद वो भी लिया गया है, उस एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया गया है, लेकिन उसके बाद सरकार के पास अपना रिपोर्ट जारी करती है कि ये पेपर पहले से लीक हो गया है। मतलब ये मजाक बनाकर आप रख दिए हैं सिस्टम, ऐसे अंधे बहरे लोगों को क्यों बैठा कर रख दिए हैं? जो पेपर लीक हो जाता है एग्जाम देने से पहले ही पेपर लीक हो जाती है। आप यूपी टेट का पिछले दिसंबर इक्कीस में एग्जाम हुआ था, उसका पेपर वायरल हो गया। रीट का एग्जाम देखिए, वहाँ पर राजस्थान का जो एग्जाम है रीट का, वहाँ पर जो रीट का जो पीसीएस एग्जाम थी वो गाड़ी पलट जाती है। मतलब कैसा कैसा है आप सिस्टम में ऐसे ऐसे लोगों को बैठा रखे हैं कि एग्जाम हुआ नहीं उससे पहले आप ये सारी घटनाएं घट रही है। हरियाणा कांस्टेबल का पेपर लीक हो जा रहा है, मतलब पूरी तरह से छात्रों को एक मजाक के तौर पर बना के रख दिया गया है यहाँ पर जो। और यही है कि सालों साल जो कभी इससे पीछे आप जाइएगा, कोई भी आंदोलन जो हुआ है अठारह सौ सत्तावन का आप क्रांति देख लीजिए, तो कोई भी क्रांति होने से पीछे पीछे एक पृष्ठभूमि तैयार होती है, उसके पीछे एक असंतोष एक असंतोष की बहुत बड़ी कतार तैयार होती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, उसमें धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक कई तरह के समस्याएं थी, तब जाकर वो बड़ा उतनी बड़ी क्रांति आई थी। आज देखिए जो बिहार में जो एनटीपीसी को लेकर जो बवाल था, ये तत्कालिक कारण हो सकती है कि एनटीपीसी का तत्, जो रिजल्ट में जो गड़बड़ी हुई, तत्कालिक कारण हो सकती है कि बेरोजगार बेरोजगारी बहुत दिन से है।
मगर बेरोजगारी बहुत दिन से,
इसके पीछे जो असंतोष है, बिहार एसएससी लीजिए, यूपी टेट लीजिए, झारखंड पीसीएस लीजिए, ये सारी जो समस्या छात्रों के बीच आई है, ये अंतिम तौर पर जाकर ये एनटीपीसी पर जाकर टूट पड़ी है। तो इस तरह का जो हंगामा हुआ देखने को मिला है, छात्र करे तो क्या करे? आप इतना दबा चुके हैं छात्रों को कि अंत में उसको अपने हक के लिए आवाज़ उतारने के लिए आप छत रोड पर आना उसके लिए मतलब प्रतिबंधित हो गए वो।
मतलब यूजी पीजी कर लिए हैं तो अब तो नौकरी खोजेंगे ना, क्योंकि ये अब प्रधानमंत्री जी कहते हैं पकौड़ा उकौड़ा तलने के लिए, तो इसको कैसे देखते हैं?
यही अब बताइए ना कि प्रधान पकौड़ा तोड़ने के लिए आप मतलब पीजी करेगा छात्र, इतने दिन तक जो बैठ के जो यूजी पीजी जो कर रहा है, अपनी एज को 25, 27, 28 जो क्रॉस कर दिया है यूजी पीजी करने में, वो पकौड़ा तलने के लिए कॉल मतलब ये तैयारी किया है अभी तक। ये मजाक मतलब क्या मजाक बना दिया है प्रधानमंत्री। आप प्रधानमंत्री एक प्रतिष्ठित पद पर हैं, आप बोल रहे हैं कि आप पकौड़ा तल, तलिए, तो इसके लिए तो आप पहले से बता देते कि आप पाँच पाँचवीं क्लास तक पढ़ाई कर लीजिए, उसके बाद आपको पकौड़ा ही तलना है। तो हम लोग इधर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते, हम लोग पहले से इसमें जाते तो यहाँ पर भी कुछ उत्कृष्ट वाला काम कर सकते थे। लेकिन आज हम यहाँ पर ग्रेजुएशन कर चुके हैं, पीजी कर चुके हैं, उन्नत किस्म की जॉब के लिए हम लोग इस तरह की तैयारी कर चुके हैं, और आप कह रहे हैं कि पकौड़ा बेचिए, ये भी तो एक रोजगार है। ये तो कैसी मजाक कर रही है सरकार, ये तो उसको खुद समझ में नहीं आ रही।
चलिए, ये तमाम बातें मैं अभी छात्र से कर रहा था। क्या नाम हुआ भाई साहब?
जीतू सम्राट मेरा नाम है,
जीतू सम्राट नाम है। रहने वाले कहाँ के?
यहीं पटेल छात्रावास में वर्तमान में रह रहे हैं और लखीसराय जिला से हम बिलोंग करते हैं।
लखीसराय जिला से बिलोंग करते हैं। ये तमाम खबरें मैं लगातार अभ्यर्थियों की खबरें, चाहे यूनिवर्सिटी का हो या फिर दरोगा बहाली हो, शिक्षक बहाली हो या फिर किसी भी तरह प्रकार की बहाली हो, जहाँ पर भी देरी होती है हम लगातार उठाते हैं। उसमें एक BSSC की बहाली प्रक्रियाएं हैं जिसमें सरकार की बेशर्मी इतनी बड़ी है कि आठ साल हो गई है, तेरह हज़ार की लगभग आसपास बहाली थी। यहाँ पर नीतीश बाबू अगर देख रहे होंगे Jhakas Bharat या देखेंगे तो वह समझ जाएंगे कि ये छात्रों का आक्रोश है। यह केवल RRB NTPC के लिए नहीं था। मोदी जी ऊपर से कहते हैं पकौड़ा तलिए, जबकि छात्र ठीक कहे कि हम यूजी पीजी कर चुके हैं तो क्या पकौड़ा तलने के लिए आए हैं। तो ये तमाम सरकारों को सोचनी चाहिए। और 2014 BSSC पर कई बार बवाल हो चुका है, 14, 15, 16, मतलब चार बार नीतीश जी शपथ ले चुके हैं, दो तीन बार सरकार जोड़ तोड़ के बना लेते हैं, मगर उनको ये बहाली प्रक्रियाएं लगातार पूरी करनी चाहिए। और फिर जो बात आती है, ट्वीट लगातार होते हैं, RRB NTPC के लिए ट्वीट हुआ, BSSC के लिए ट्वीट हुआ, शिक्षक अभ्यर्थी ट्वीट कर रहे हैं, दरोगा बहाली स्कैम को लेकर नीतीश कुमार जी और उनकी सरकार घिर चुकी है। तो ये तमाम बातें मैं करता रहूँगा और लाता रहूँगा। आप बने रहिएगा Jhakas Bharat पर। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।